L J P नेता चिराग पासवान ने ऐलान किया है कि वे हाजीपुर से ही लड़ेंगे चुनाव। मैं पिता की सीट से ही चुनाव लड़ूंगा, चिराग पासवान का ऐलान। बाकी उम्मीदवारों के नाम का ऐलान बाद में किया जाएगा। चाचा यानी Pashupati Paras कहां जाएंगे ये उन्हें तय करना है। आपको बता दें कि Hajipur seat को लेकर के बड़ा घमासान चिराग पासवान और पशुपति पारस के बीच हुआ और यहां तक बात बढ़ गई कि पशुपति पारस को कोई सीट नहीं मिली और उन्होंने एनडीए से बाहर जाने का ऐलान कर दिया। और इस बीच चिराग पासवान ने साफ कर दिया है कि वे अपने पिता रामविलास पासवान की सीट हाजीपुर से ही चुनाव लड़ेंगे। चाचा पशुपति पारस को क्या करना है वे जाने।
Chirag Paswan L J P Ramvilas के प्रेसिडेंट हमारे साथ मौजूद हैं। चिराग जी, बहुत बहुत बधाई हो। और जैसा मैंने कहा कि चाचा भतीजे की लड़ाई, ये टर्म आप काफ़ी सुन चुके होंगे। इसको आप अपनी राजनीतिक जीत के तौर पे देखते हैं इस लड़ाई को, या पारिवारिक हार के तौर पे?
देखिए, मैं इसको ना जीत के तौर पे देखता हूँ ना हार के तौर पर देखता हूँ। एक लंबा संघर्ष हम लोगों ने किया, उस संघर्ष को सम्मान मिला। हम लोग राजनीति में, गठबंधन में हम लोगों ने हमेशा आ, कभी भी सम्मान से कोई समझौता नहीं किया। ऐसे में ढाई तीन साल से मेरे पार्टी का हर एक कार्यकर्ता बिना इस उम्मीद के कि राह के आखिर में उन्हें क्या मिलेगा या नहीं मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ ईमानदारी से मेहनत करते रहे, जनता से जुड़ते गए, जनाधार अपना बढ़ाते गए और अपनी सोच को, अपने विचारों को, मेरे नेता के सिद्धांतों को लेकर हम लोग आगे बढ़ने का हम लोग कार्य करते रहे। ऐसे में आज जब हमारे गठबंधन में हमारी पार्टी को वो सम्मान मिला है, पांच लोकसभा की सीटें जिसकी लड़ाई हम लोगों ने लड़ी थी, मैंने हमेशा से इस बात को कहा था कि गठबंधन लोक जनशक्ति पार्टी का दो हज़ार उन्नीस में उस वक्त भी संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष के नाते एक अहम भूमिका में मैंने उस गठबंधन को पूरा किया था। ऐसे में गठबंधन ने भी इन तमाम बातों को सम्मान देने का काम किया और ये जीत की बात नहीं है, हार की बात नहीं है, गर्व की बात है। गर्व होता है पार्टी के कार्यकर्ताओं ने इतनी मेहनत की और उनको सम्मान मिला।
आ, आपके चाचा Pashupati Paras जो आ, केंद्र में मंत्री भी थे, वो भी उतने ही कद्दावर नेता और आपसे ज़्यादा राजनीतिक एक्सपीरियंस रखने वाले, लेकिन चिराग पासवान के पास ऐसा क्या तुरुप का इक्का था कि हाजीपुर को लेकर जो लड़ाई चल रही थी वो लड़ाई आपने जीती और वो सीट आपके हाथ आई?
मुझे लगता है राजनीति में तुरुप का इक्का सिर्फ और सिर्फ जनता के पास होता है और जनता जिसके साथ है। देखिए, राजनीति में है आ, गणित भी है इसमें, समीकरण भी है इसमें, but everything boils down to कि जनता किसके साथ जा रही है, जनता किसके पे विश्वास करती है, वो किसको अपना समर्थन देती है।
और मुझे लगता है कि ये कुछ ऐसे फैसले हैं जो मेरे हाथ में तो कतई नहीं थे, ये गठबंधन के हाथ में थे। गठबंधन के सबसे बड़े दल भारतीय जनता पार्टी को इस पे फैसले लेने थे। और जब मैं भाजपा की मैं बात करता हूँ, Bhajpa is a very well researched party. वो अपना रिसर्च पूरा करती हैं, वो अपने फीडबैक्स लेती हैं, अपने डेटास पे काम करती हैं, स्टैटिस्टिक्स पे काम करती हैं। तो ऐसे में जब आप विनेबिलिटी फैक्टर को लेकर आप हर सीट पर आप काम कर रहे हैं, चार सौ से ज़्यादा सीटें जीतने का आपका लक्ष्य है, तो ऐसे में एक एक सीट पर यकीनन भाजपा ने काम किया होगा। उसी में से एक सीट हाजीपुर की भी थी और उसमें अगर उनको इस बात का विश्वास था कि चिराग पासवान वो सीट जिता पाएगा, मुझे लगता है बस वही एक आधार बना मुझे वो सीट देने का।
बिल्कुल, आपने कहा चुनाव समीकरणों पे होते हैं, फीडबैक्स पे होते हैं, सर्वेज पर होते हैं, लेकिन कल आपके चाचा ने मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया। अटकलें ये भी हैं कि शायद वो इंडिया अलायंस भी जा सकते हैं। परिवार के तौर पर क्या आपको इस बात का दुख भी होता है कि वो शायद छिटक सकते हैं अब उस अलायंस से जो आपके पिताजी ने जो अलायंस बनाया था?
देखिए, वो तो खैर ढाई तीन साल पहले ही हो गया था और यकीनन मैं उन दुख तकलीफ़ों में से मैं निकला हूँ। मेरे नेता, मेरे पिता, जिनके ऊपर आरोप भी लगाए जाते थे कि भाई वो परिवार को देखते हैं, बट हकीकत भी है कि उन्होंने अपने रहते हुए ना कभी परिवार ना कभी पार्टी को टूटने दिया।
Zee News.